तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का दिन का पहला मुकाबला जो कि CVCC और CHC के बीच में खेला जाना है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मानो तो आपके लिए बहुत अच्छा खासा ये मैच जा सकता है, because CHC team इस टीम की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टीम है इस लीग की, BYJU'S MCL T20 का। मैं अभी आपको आगे सारा कुछ बताऊंगा क्यों ऐसा होने वाला है। उसके बाद देखो कुछ देर में एक और वीडियो है BYJU'S MCL T20 का, इसका वीडियो मेरे इसी चैनल पे आपको देखने को मिल जाने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करोगे, एक एक चीज़ समझ के चलोगे और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट प्लान वगैरह सेटअप करोगे। आपको इस मैच में कितना इन्वेस्टमेंट करना है सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, तो पूरे वीडियो को एकदम एंड तक देखो, एकदम बिंदास होकर के, और इस मैच में एकदम कंफर्म विन करो, ठीक है। तो मैं आपको पूरे तरीके से समझाने का प्रयास करूंगा कि क्यों ये मैच आपके लिए अच्छा खासा बनेगा और क्यों ये अच्छा नहीं बनेगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा बात है कि आप पूरे इन्वेस्टमेंट के साथ समझो, एक एक चीज़ समझो और उसके बाद इन्वेस्टमेंट अपना जो कुछ भी करना है ना भाई उसमें करना, ठीक है। वैसे मैं ये आपको समझा दूंगा कि किस प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में रोटेट करनी चाहिए, किस प्लेयर को ग्रैंड लीग में रोटेट करना चाहिए, ठीक है। तो जितना जल्दी आप समझ जाओगे ना उतना जल्दी आपके लिए ज़्यादा बेटर पॉइंट यहाँ पर रहने वाला है। CVCC के अगर टीम के बारे में बात करूँ तो एक मैच अभी तक विन करके आ रही है ये टीम और दो मैच इन्होंने लॉस कर रखे हैं और एक मैच इनका एमंडेड हो गया था, मतलब बारिश की वजह से वो मैच रद्द हो गया था, ठीक है। तो ये अभी इनके टीम के बारे में हम लोग डिटेल से बात कर लिए। देखो किसी भी टीम के प्लेयर के बारे में डिटेल से बात करने से पहले, उनका स्टैट देखने से पहले उनके टीम के बारे में जान लोगे ना तो आपका एक टीम बनाने का तरीका अलग हो जाएगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ से टीम थोड़ा अगर मैं बात करूँ तो एवरेज है, डिसेंट टीम है कंपेयर टू CHC की टीम। CHC की टीम अभी मैं डिस्कस करूंगा जब, तो मैं आपको बताऊंगा कि कितना स्ट्रॉन्गेस्ट टीम है इस लीग की, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टीम CHC की टीम है भाई, ठीक है। तो उनके टीम से हम लोग कम से कम प्लेयर को ही लेकर के चलेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर हम लोग लेकर के चलेंगे CHC की टीम के बारे में। तो ये प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे विथ बैटिंग ऑर्डर। भाई साहब अगर आप हमारे telegram channel से अगर अभी तक नहीं ज्वाइन हुए हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा पिन किया हुआ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है। तो जल्दी जाकर के आप ज्वाइन हो जाओ हमारे telegram channel से ताकि आपको कोई परेशानी ना हो और आप अच्छे तरीके से विन कर लो। तो चलो एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल से हम लोग बात करते हैं। यहाँ से के वन लाल रुआटा हैं, आपको बंदा ये ओपनिंग करता हुआ दिख जाएगा, बॉलिंग डाल रहा है, बैटिंग अच्छा कर ले रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ 26 रन जीरो विकेट है, 22 रन जीरो विकेट है, 34 रन है, तो बंदा बहुत तगड़ा वाला है। कभी चौथे पोजीशन में बैटिंग करता है, कभी तीसरे पे, कभी ओपनिंग करता है, तो थोड़ा देख के चलोगे। अपने टीम में तो रोटेट करना ही करना है इसे, ठीक है। उसके बाद रिकी लाल नलवाना है, मुझे तो कुछ खास इनका रिकॉर्ड लगा नहीं। ग्रैंड लीग में फोकस करो आप इनको। लालटे पुइया है, इनको भी आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करो। भाई यार छः रन सात रन आठ रन से तो कुछ बात बनेगा नहीं, तो मैं तो इस सारे प्लेयर को बोलूँगा कि आप ग्रैंड लीग में ही रोटेट करो। उसके बाद है लाल रुआदिका है, विकेट कीपिंग सेशन से मिलेगा, इसको भी आपको ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना है। उसके बाद है आकाश सिंह, यहाँ से दस रन है, जीरो रन है, चार रन है, तीन रन है, तो इसका भी कुछ खास मुझे रिकॉर्ड नहीं लगा है, तो आप इसे भी ग्रैंड लीग में ही फोकस करना। उसके बाद है लाल रुआई राल्टे, ये बंदा बहुत तगड़ा वाला है भाई, आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा। देखो बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा कर लेता है, तो अपनी टीम के कंफर्म पिक होने चाहिए, ठीक है। Small league as well as grand league दोनों में आप इनको रोटेट करना।
आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। सुमित लामा को तो ड्रॉप ही नहीं करना है, आपके लिए सबसे बेस्ट पिक रहेगा, because देखो यहाँ पर रन कर रहा है, हर मैच में रन कर रहा है ये, प्लस चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग भी डाल रहा है, विकेट भी निकाल रहा है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी खासी चॉइसेस में रहेगा ये। बाकी ऊपर से तो मैंने बता ही रखा है आपको किस प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बताना है। अब यहाँ से देखो लाल नून लुआंतला है कैप्टन है इस टीम के, और ये भी बंदा आपको बॉलिंग से ही ज़्यादा आपको करता हुआ दिखेगा, बैटिंग से आप ज़्यादा इनसे एक्सपेक्टेशन मत रखना, तो आप इनको थोड़ा बॉलिंग की वजह से रखना अपनी टीम में। उसके बाद है रोजियम राल्टे हैं, ये बंदा ये भी विकेट टेकर बॉलर है, ये भी विकेट निकालता हुआ आपको कंफर्म दिख जाएगा, देख के चलोगे। उसके बाद है रिंग रिंग संगजेला हमामते, इसका कुछ खास मुझे रिकॉर्ड नहीं लगा तो ग्रैंड लीग में फोकस करो। उसके बाद है लालठन अलावा और ये लचु लचुलियाना, ये दोनों मुझे कुछ खास नहीं लगा तो दोनों को आपको ग्रैंड लीग में ही फोकस करना है। उसके बाद है रईस चैटरी, भाई साहब इसका बहुत तगड़ा वाला रिकॉर्ड है और आपके लिए अच्छा खासा ये परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा, देख के चलोगे, एक एक चीज़ समझ लोगे ना तो फिर आपके लिए जितना आसान हो जाएगा। तो मैं तो बोलूँगा कि आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, वरना नहीं भी कर सकते हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन मैं बोलूँगा कि आप ट्राई ही कर लेना अपने स्मॉल लीग की टीम में तो ज़्यादा बेटर रहेगा, पहले बैटिंग करता है इनकी टीम तो। तो दोस्तों यहाँ से मैंने इनके सारे प्लेयर के बारे में डिटेल्स आपको समझा दिया है, I hope आप समझ गए होंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना, और टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना, ताकि जब भी मैं डालूँ फर्स्ट इंप्रेशन आपको हमारी वीडियो मिल जाए। रोजाना आपको तीन से चार वीडियो मेरे इसी चैनल पर देखने को मिल जाने वाले हैं, अगर विश्वास नहीं है तो आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो हमारे इसी चैनल पर। उसके बाद मैं बात कर लूँ सी एस सी के टीम के बारे में, जो कि नेक्स्ट टीम रहने वाली है। ये चारों के चारों मैचेज विन करके आ रही है और बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट टीम है, इनके बैलेंस वाली टीम है भाई, ये प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। तो चलो इनके प्लेयर के बारे में जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए। तो यहाँ से देखो लाल मांगे हैं, ये आपको ओपनिंग करता हुआ दिख जाएगा बंदा, हर मैच में स्कोर कर रहा है, तो बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करोगे आप इसे, अपने टीम में ट्राई भी करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी अगर चाहो तो रोटेट रोटेट करके इनको चल सकते हो। लाल रुआई जेला है, ये बंदा बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा कर ले रहा है, तो इसे भी हम लोग ड्रॉप नहीं कर सकते हैं भाई अपने टीम से। उसके बाद एक खवाल रिंग लड़मपाटा फर्स्ट मैच में स्कोर किया, उसके बाद कुछ खास स्कोर नहीं किया है, तो मैं बोलूँगा कि आप ग्रैंड लीग में इनको फोकस करो। उसके बाद है बी जोथन संगा, चार विकेट एक विकेट एक विकेट और यहाँ तीन विकेट, तो बंदा बहुत तगड़ा वाला है, हर मैच में तो बिना विकेट के मान ही नहीं रहा है, तो अपनी टीम में हम लोग रोटेट कर लेंगे। एस सेलो लास्ट वाले मैच में उनतीस रन का पारी खेल गया था, हो सकता है इस मैच में आपको ज़्यादा कुछ करता हुआ ना दिखे। उसके बाद है एल रेंथीले, दो विकेट एक विकेट और एक विकेट, तो ये भी बंदा बहुत तगड़ा वाला है, ड्रॉप मत करना इसे, अपने टीम में ट्राई कर लेना। एल वर्ते आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा भाई, तो देख के चलोगे, अपनी टीम में रोटेट करोगे। उसके बाद है एफ माल सोम तोलंगा, ठीक है, ये एक एक विकेट निकाल रखा है, तो ये भी आपके लिए बेस्ट बेस्ट पिक रहेगा भाई, देख के चलोगे। उसके बाद है बी लाल चुआम लाल चुआमना है जो आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा, तो देख के चलोगे। बाकी तो आप खुद समझदार हो, तो मैं बोलूँगा कि उनको आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करो। स्मॉल लीग के लिए जो आपको प्लेयर ट्राई करना है वो है लाल रुआइट लुआंगा, ये आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा, हर मैच में बंदा विकेट निकाल रहा है, तो देख के चलोगे, अपनी टीम में रोटेट कर लोगे। उसके बाद लाल रिंग संगा, ये भी आपको विकेट टेकर बॉलर है भाई, देख के चलोगे, अपनी टीम में किसी भी तरह ट्राई कर ही लेना आप इसे।
गिलबर्ट लिबियन है, ये भी बहुत विकेट टेकर बॉलर है, डेथ में डाल रहा है, तो अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद जोरम सिंह खेलेगा भी तो आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करोगे। तो दोस्तों इनके तरफ से जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर थे मैंने सारे के बारे में डिटेल्स आपको समझा दिया है। I hope आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मैं फिर से बता देता हूँ कि लाइक सर सब्सक्राइब कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाना, टेलीग्राम से जुड़ जाना। इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है। चलो जल्दी से चलते हैं हम लोग dream11 पे, वहाँ चल के हम लोग dream11 का टीम क्रिएट करते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो भाई, और जल्दी से टीम हम लोग सेटअप कर लें। तो दोस्तों यहाँ से हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से एस सेलो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। बाकी यहाँ से दोनों खेलेगा भी तो ज़्यादा मैं हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, मैं यहाँ से एस सेलो को आपको ज़्यादा रिकमेंडेशन दूंगा कि आप इनको रोटेट करो। एक तो CHC का विकेट कीपर है तो आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा, बैटिंग भी अच्छा करता है, बॉलिंग भी अच्छा करता है। सॉरी बॉलिंग नहीं, मतलब wicket keeping, wicket keeping batting दोनों सबको पॉइंट देता हुआ दिख जाएगा। बैटिंग सेक्शन से आपके लिए बनेगा के वन रुआटा और के लालरेम रुआटा और फिर लालरेम सिंघा, ये तीनों आपके लिए बेस्ट पिक है, तीनों में से किसी को भी ड्रॉप मत करना। बाकी यहाँ से कोई खेलेगा भी तो आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करोगे, बाकी कोई खास प्लेयर है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन पे एस लामा को ट्राई कर लेना है, एम लाल रुहाई जिले को ट्राई कर लेना है, ये दोनों आपके लिए बेस्ट एंड बेस्ट पिक है, किसी को भी ड्रॉप नहीं करोगे दोनों में से। उसके बाद एल राल्टे हैं, ये भी आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा। बॉलिंग सेक्शन पे फिर हम लोग आते हैं, बी जोधन संगा हैं, फिर आर राल्टे जूनियर हैं, फिर उसके बाद लाल रुएंतोलांगा हैं, उसके बाद एल लेंथ हाई है। ये सारे आपको पिक कर लेना है अपनी टीम में। बाकी यहाँ से कोई खेलेगा भी तो आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करके चलोगे भाई, ताकि आपके लिए कोई परेशानी ना हो। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो देखो कैप्टन आप एस लामा को भी बना सकते हो और लाल रोहित लुआंगा को भी बना सकते हो, फिर यहाँ जेला हैं, लाल संगा हैं, किस कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे खासे चॉइसेस में हैं। बट ये कैप्टन वाइस कैप्टन टॉस के ऊपर डिपेंड करने वाला भाई, और जिस हिसाब से टॉस होगा उसी हिसाब से हम लोग टीम वगैरह सेटअप करेंगे। तो जब तक टॉस होता नहीं है तब तक कोई डिसीजन मैं नहीं बता सकता हूँ कि मैं कंफर्म इसे कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो टेलीग्राम से जाकर के ज्वाइन हो जाना। और फाइनल टीम जो मेरी आने वाली है वो टेलीग्राम पे ही आएगी, ये अभी बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है, मैं फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दूंगा। तो चलो दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जल्दी नए मदर ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।